सद्धार्च शुकला के परिवाल ने एक स्टेट्मेंट इशू किया है दरसल सद्धार्च के नाम पर कई चीज़े आ रही है चाहे वो कुछ वीडियोज हो, डॉक्यूमेंटरी हो, उनके उपर बायोग्राफीज हो तो अब इन चीज़ों को लेकर उनके परिवाल ने एक स्टेट्मेंट इशू किया जिसमें इन बातों को साफ साफ कहा गया है कि भले ही सद्धार्च अब हमारे बीच में ना हो लेकिन सद्धार्च आज भी ना होकर हमारे साथ मौझूद है और सिधात भले खुद अपने decision ना ले सकता हो लेकिन सिधात का परिवार जो है इन चीजों पे decision ले सकता है तो उन्होंने लिखा है to all of सिधात's well wishes we as a family come with a request which we hope everyone will respect सिधात आगे बढ़ गया चला गया हमारे साथ आप नहीं है कि वो अपने फैसले ले सके खुद के लिए फैसले ले सके लेकिन आज भी वो हमारी जिन्दगी का हिस्सा है हमारी यादों में हैं और हम यहाँ पर उसकी इच्छाओं को पूरा करने के लिए हैं उसको protect करने के लिए हैं हम आप सभी से प्रातना करते हैं request करते हैं जो सद्धात के नाम पर या उसके face पर यानि कि उसकी तस्वीर का इस्तिमाल करके किसी तरह का कोई भी project बना रहा है बनाना चाहता है हम से संपर्ख करें एक मिनट निकालिए हम से पूछने के लिए हम जो हैं पता है हमें कि सद्धात को क्या पसंथा क्या नहीं पसंथा हमें यह पता है कि वो क्या चाहता अपनी जिंदगी में वो अपने लिए क्या फैसने लेता और हम भी उन फैसनों को जब लेंगे तो इस जिनसे वो खुश नहीं था तो वो कभी नहीं चाहता कि वो प्रोजेक्ट रिलीज भी होते Anything that did not release when he was with us, did not have his consent or intent for release और अगर जब वो जिन्दा था तब वो प्रोजेक्ट रिलीज नहीं हुए और इसके पीछे का कारण यही रहा होगा कि वो जो है उसने उन प्रोजेक्ट को रिलीज करने के लिए हामी नहीं भरी होगी, तो प्लीज उसकी इच्छाओं का थोड़ा तो सम्मान कीजिए उसको अपने ध्यान में रखिए और इस बात को मत भूलिए कि जो प्यार है आपका, जो फॉन मेमरीज है वो जो है हमारे बीच में छोड़ गया है अपने बारे में, उन चीजों को हमेशा याद रखिएगा तो जो सिधात के नाम पर कुछ प्रोजेक्स रिलीज किये जाने की बाते हो रही है उसको लेकर अब सिधात के परिवार ने इस तरह का एक स्टेटमेंट जो है वो इशू किया है